सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को मेरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का poshan tracker App की एक नई अपडेट में। आज हम आप सभी को poshan tracker App की एक नई अपडेट के बारे में फिर से जानकारी देने जा रहे हैं। जैसे कि poshan tracker App में 13.4 का एक नया अपडेट आ चुका है और हमने आप सभी को poshan tracker App की 13.3 की अपडेट में बताया हुआ था कि जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं 13.3 की अपडेट कर चुकी हैं या कर रही हैं तो उनको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना पड़ सकता है। जैसे कि poshan tracker App को आप लोग 13.3 का अपडेट कर चुके होंगे तो आपको poshan tracker App में ओपन करने में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी। तो यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से ठीक होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे फिर से 13.4 को अपडेट कर दिया गया है। हमने आप सभी को बताया हुआ था कि आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है, जैसे ही 13.4 का कोई नया अपडेट आता है तो हम उसके बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 13.4 का यहाँ पे नया अपडेट आ चुका है और इस अपडेट में आप लोगों को poshan tracker App में जो भी ट्रबल चल रही थी, जो भी poshan tracker App क्रैश हुआ था, उसकी प्रॉब्लम यहाँ पे पूरी तरीके से ठीक कर दी जाएगी। और ये जो अपडेट है वो आ, 27 अप्रैल यानी कल रात को ही ये अपडेट आई हुई थी और हमने सोचा कि आप सभी को इसके बारे में पूरी जानकारी दे दी जाए, क्योंकि आप सभी लोग परेशान होंगे कि poshan tracker App ओपन नहीं हो पा रहा है तो आप लोग कैसे ओपन करेंगे, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। जैसे कि कोई कोई यूट्यूबर जो है आप लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे होंगे कि poshan tracker App को व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड कर दीजिए, उसके बाद अनइंस्टॉल करके फिर इसको इंस्टॉल कीजिएगा तो आपको ये जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो ऐसा कुछ नहीं है, हमने आप सभी को बताया हुआ था कि थोड़ा सा धैर्य रखिए, आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो जल्द ही ठीक कर दी जाएगी। तो देखिए विभाग की तरफ से ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक कर दी गई है। तो चलिए यहाँ पर फटाफट से हम लोग poshan tracker App को अपडेट कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि जो poshan tracker App है वो ओपन हो रहा है या नहीं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम अपने इस चैनल के माध्यम से आपको सही इन्फॉर्मेशन देते हैं ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप लोग गलतफहमी में ना रहें। चलिए यहाँ पे हम poshan tracker App को अपडेट कर लेते हैं। आप लोग भी अब poshan tracker App का जो 13.4 का जो नया अपडेट आया हुआ है उसको आप लोग अपडेट जरूर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हम poshan tracker App को अपडेट कर रहे हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। ये अपडेट जो है 5 एम बी का है और ये अपडेट जल्द ही हो जाएगा। जब तक ये अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा poshan tracker App अपडेट हो चुका है। अब इसको हम लोग फाइनली ओपन करेंगे। जैसे कि ओपन करने के बाद आपसे यहाँ पे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मांगेगा, तो आप लोग यहाँ से अपना लैंग्वेज जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी लैंग्वेज में आप लोग यहाँ पे poshan tracker App को यूज़ करते हैं उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम फाइनली हिंदी को सिलेक्ट कर ले रहे हैं।
और लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। जो भी आप लोग poshan tracker App में अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन करते हैं तो आप लोग आसानी से यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हम अपना poshan tracker App में मोबाइल नंबर और एम पिन दर्ज कर लिए हैं। नीचे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो अपडेट है वो 13.4 का यहाँ पे अपडेट आ चुका है। तो आप लोग को यहाँ पे poshan tracker App को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद यहाँ पे सिंपली आप लोग को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आप लोग poshan tracker App के होम पेज पे आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि होम पेज में ही नोटिफिकेशन बेल के बगल में यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहा है। सबसे पहले हम यहाँ पे टच करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाभार्थी का सूची है यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई भी डाटा नहीं दिखा रहा है। तो इस प्रकार से एक नया ऑप्शन यहाँ पे जोड़ा गया है। और उसके बाद यहाँ पे चल के देखते हैं कि जो poshan tracker App का 13.3 का जो अपडेट आया हुआ था, जिसमें कि जितने भी लाभार्थी हैं उनका यहाँ पे आप लोग ऑफलाइन मोड में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके देखिएगा ऑफलाइन मोड में, यानी नेट ऑफ करके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। उसके बाद हमें कमेंट करके बताइएगा कि क्या यहाँ पे जितने भी लाभार्थी हैं उनका रजिस्ट्रेशन हो पा रहा है या नहीं, तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं कि और भी क्या-क्या यहाँ पे चेंजेस की गई है। जैसे कि यहाँ पे बेनिफिशरी कैटेगरी को ओपन करेंगे और किसी भी लाभार्थी का यहाँ पे बॉक्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक और नया चेंजिंग देखने को मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं एक कि एक यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन दे दिया गया है। अगर आप लोग किसी भी लाभार्थी का नाम सर्च करके यहाँ पे देखना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन को जोड़ा गया है। आपको जो भी लाभार्थी poshan tracker App में जिस भी कैटेगरी में ऐड किए हैं तो आप यहाँ पे जिस भी लाभार्थी को सर्च करना चाहते हैं यहाँ पे आप लोग सर्च कर सकते हैं। तो एक नया ऑप्शन यहाँ पे भी आपको देखने को मिल सकता है। और उसके बाद चलते हैं यहाँ पे होम विजिट शेड्यूल वाले में। जैसे कि किसी भी लाभार्थियों का जो होम विजिट है, जैसे कि लेट वाले ऑप्शन को देखते हैं कि यहाँ पे इसको सुधार किया गया है कि नहीं। जैसे कि यहाँ पे अभी जो लेट वाला ऑप्शन है उसको यहाँ पे सुधार नहीं किया गया है। जैसे कि यहाँ पे हम आपको बता दें कि जो आधार वेरीफाई वाला ऑप्शन दिया गया है, इसमें हम लोग चल के देखते हैं तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा चेंजिंग देखने को मिल सकता है। जो भी बेनिफिशरी का यहाँ पे आइकॉन दिखा रहा था उसको यहाँ से हटा दिया गया है। इस प्रकार से देख सकते हैं कि किसी भी बेनिफिशरी का यहाँ पे आइकॉन नहीं दिखा रहा है। जैसे कि पहले यहाँ पे सभी लाभार्थियों की कैटेगरी में सभी लाभार्थियों के नाम के आगे यहाँ पे जो भी गर्भवती महिला है उसका यहाँ पे आइकॉन दिखा रहा था, लेकिन उसको यहाँ से फ़िलहाल हटा दिया गया है। और जैसे कि यहाँ पे और भी कुछ चेंजिंग नहीं किया गया है, अगर कोई भी चेंजिंग या कोई भी बदलाव हमें मिलता है तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो और आप लोगों का poshan tracker App ओपन होने लगा हो तो आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और poshan tracker App से रिलेटेड आपको कोई भी परेशानी हो रही हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, हम उसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे।
तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।